नमस्तार आप एग निउस देख रहे हैं मैं हूँ अजय वैसे तो सेक्शनिक संस्थानों की भरमार है लेकिन कोई कोई टीचर होता है जो किसी खास सब्जेक्ट पर अपनी चाप छोड़ पाता है और ठीक इसी तरहे कैथर शहर में आपने नाम जरूर सुना होगा तो इस संस्थान के बारे में टीचर्स के बारे में एक बार जानने के लिए चलते हैं उपर सब्सक्राइब करते हैं अगर बीच में बोरिंग होजे तो सर कुछ में कुछ जोग करवा देते हैं और सर की टाइम लिमिट उपनी है जितनी टाइम लिमिट में एक बच्चा पड़ सकते और बोर्णा हो सर किसी भी चीज़ को डिफाइन करने से पहले उसका एक्जेम्पल सर किसी टोपीक को कंपलीट करने के बाद बाद से रीपीट करते हैं क्या से याद हुई होता है। वास होता है तो उस रजिस्टेंस भी होती है उसके बारे इंपड़ा था उसके बाद मैगनेटिक एक्ट ऑफ करन्ट आया था जब किसी कंड़क्टर के अंदर से हम एलेक्टरिक करन्ट को पास करते हैं तो वह मैगनेट बन जाए यह मूव करता हुआ चार्ट और इस पर क्या क्या हुँ अगर यह एंप लगातार लगता रहे हैं तो इसकी टेर्स कि होती हैगी तौर कि सब उप की मेरे प्राण हो log इनकी सर ने कोशिश करे थी ओनलाइन तरीके से भी पढ़ाने की हाँ हो गया था ओल्मस्ट जिससे कि हमें सारी कहानी एक तम पुझी तरह समझ आ जाए हमें याद भी रहता है सब कुछ विक सर जोज के साथ पढ़ाते हैं उनके face expression हमें सब कुछ समझा देते हैं और जब भी मतलब कोई बच्चा ऐसे समझ नहीं पाता तो उसको दुबारा कोशिन कूच कूच के उसके पास आते हैं उसके कूचिन कूचते हैं और दुबारा रिपीट नहीं करते हैं नहीं बहुत फणी वे में समझाते हैं यह नहीं है कि फिजिक्से से bowling subject भी बोलते हैं तो साथ में वो jokes बोल लते हैं कुछ ना कुछ funny moments create करते हैं इसके यह force लगातार इसकी direction को change कर रहा है और लगातार direction change होगी तो इसका path कैसा बन जाएगा circular और circular path में जो force किसी particle को circular path में लेकर प्याता है उस force को प्यान आते हैं तो बेटा यह force किसकी तरह act कर रहा होगा तो इस चार चार कनक्टरों से मिलकर यह coil बनी है वो किसमें रखी है मैं यह कया सकते हैं कि हमारे कर रखी है कि हमारे कर रखी है मैं के तरह बहुता है अर elyा थीक्स का कोचीं के विए पिर भाय के लगई करो कुछ चमीै की मेरे क्वाशा है। कर छोड़ है कि मेरे क्या किसी मेरे क्या मेरे बैंग्राफरी णोर इस भीर मुझे तो भूरिगा three the, download तो जी भूरिंग वो बच्चे पेड़ी पेंड़ उसको इंटरस्टिंग मानता या नहीं बताई थोड़ा सब्सक्राइब सब कुछ इंटरस्टिंग उना ज़ते हैं सब्सक्राइब इस देटे कैसे बढ़ा ज़ते हैं फिजिक्स यह सर् कीजी तरीके थे और टीजिंग भी है सरका अच्छा कर सै ... Yes, Sir आपको आजयता समझ ? अपको आजयता समझ ؟ आजयता Scientists motive कि फिजिकसे दो कुने केcules चलेता है इंटरस्टिंग लगता है रूजी लेकर बढ़ते हैं आपको क्या पर तो फिजिक्स में क्या अच्छा लगतή है किसी में 35 स्टूडेंट्स हैं, इस परकार से हम 3 बैसी में प्लस 2 क्लास को पढ़ा रहे हैं, और 2 बैसी में प्लस 1 क्लास को पढ़ा रहे हैं, अब की बार, ट्यूसन क्लासी थोड़ा सा लेट सुरू हो पाई, क्योंकि आपको पता ही है, COVID-19 की वज़े से क्लासी नहीं लग प पताई, देखिए, अगर physics मेरा subject है, तो understood सी बात है, कि physics ही मुझे पसंद होगी, और हर किसी इंसान को किसी नकिसी चीज़ की एक कशक होती है, बजब को भी मुझे ना, physics की एक कशक थी, और उसी कशक की वज़े से पढ़ाने का एक स्क था, और वो पढ़ाने का स्क आद यहां तक लेकर के आया, हलाकि प्लस टू में मेरे कैमिस्ट्री में नमबर जादा आए जे लेकिन उसके बावजोद में मैंने अपनी फिल्ड जो स्लेक्ट की, वो फिजिक्स स्लेक्ट की और फिजिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जिस पर दुनिया टीकी है हर जगहें पर फिजिक्स होती है अब आप मेरा इंटर्विव ले रहे हो मेरी बात सुन रहे हो, यह माईक आपने लगाया हुआ है अब आप क्लियर जाएगी, उंची होकर जाएगी तो देट इस फिजिक्स यह भाई कैमरे से सूट कर रहा है वीडियो सूट कर पा रहा है तो यह बच्चे हमें सुन पा रहे है पूरे यूनिवर्स में जिस भी चीज़ को हम हाथ लगाते हैं हर जगहें पर फिजिक्स है इसलिए यह एक बड़ा अजूबा तमतकारी सब्जेक्ट है लाफ्टर में कौन सा फिजिक्स है? इनके हंसने से हमें अनर्जी मिलती है और अनर्जी कैन भी कनवर्ट फ्रॉम टो अनजर फ्रॉम इनकी अनर्जी इनकी स्माइल ही हमें अनर्जी रहती है रूसी अनर्जी के बलगूते हम इतनी एकागरता के साथ इनको पढ़ा पाते हैं